ईस रावी सब्च्ण बेलकम बच्चों सुआगत है आपका अपने चैनल है ज 2 टेकनिक जो आपको पॉलिटैक्निक से रिलेटेट सभी साव्य सब्जेक्ट की वीडियो प्रोषाइट करता है तो मेरे नए अप्जकर स्वाकिका है डीसी मसीन कायाफ है हुआते पी अगां में एक सित करेख लिए दोट कि शल्चाई विश्चाल All इसंटी अप değer दिश्चमना विपिस यह अगया था आता है यह मैंने ख्लासिफिकेशन आपको समझा दिया है अब आपको क्या मैं आपको एक वीडियो भी में पूरा क्लासिफिकेशन समझाओं तो इस वीडियो में हम डी सी मोटर की टाइप्स पूरे डीप्ली देखने वाले हैं तो बक्चो ध्यान से बना बिल्कुल टाइप्स आप दीसी मोटर तिक बच्चों यह जो टाइप्स होते हैं बच्चों यह जो क्लासिफिकेशन होता है यह बच्चों किसके किसके बेस पर होता है अन्दा बेसिस आप फिल्ड एक्साइटिएटिशन कि इसजी बैस डाओ अई यह लो हुए है कि है किसके बिस पर होता बच्चों on the basis of fields excited is and और उच्पिश इस खाथ एस क्लासिफिकेशन कैसे किया गता तो देखिए बच्चों одंग लासिफिकेशन और दो पार्ट में होता है एक तब कह उता है त सेपरेटली एक्साइट डीसी मोटर और बचों इसके बाद जो अगला टाइप है वो है आपका सेल्फ एक्साइट डीसी मोटर जब पढ़ रहे हैं तो सेल्फ एक्साइट डीसी मोटर बनाने के लिए हमें अपनी फिल्ड वाइंडिंग जो होगी ना उसको किसी ना किसी प्रिकार अर्मेचर से करने भी करना पड़े हैं अब आप करेंगे उसी इस पर सेल्फ एक्साइट डीसी मोटर के तीन टाइप होते हैं कैसे कर रहे हैं सबसे पहले अगर आपने फिल्ड वाइंडिंग को और वाइंडिंग को आर्मेचर के संट मेंट करते हैं तो ऐसे मोटर को बोले जाता है डीसी संट मोटर और बच्चों अगर आपने क्या किया सीरीज बाइंडिंग और संट बाइंडिंग दोनों को मोटर में किया है तो इसको बोलेंगे डीसी कंपाउंड मोतर नामसर पता चलता है कि इसमें सीडी और संट दोनों का प्रयोग किया है इसलिए स्मोटर का उन्वों वोल लाइं बच्चों डीसी कंपाउंड मतलब यहां तक आपको समझ में आया होगा कि मैंने क्या बोला आपको इस जो हमारी होती है न इसको फिर से दो पाट कोन से होते हैं इस यह फार्ट होथे समारे आहं हुता है। इसे जेनेरेटर पर भार बिर भी आहुते से देखेंगे मतलब अब मोटरiron के श्रौत में ओके बच्चों सौर्ट संड और लॉंग संड तो चलिए बच्चों पूरा क्लासिफिकेशन देख लिया डीसी मोटर का पूरा क्लासिफिकेशन कैसे होता है अब हम इसके एक-एक मोटर की टाइप को डीपली पढ़ने वाले हैं तो आईए ध्यान लागा के बढ़ी बच्चो मौने तो सब्सक्राइब टाइप को सा दिकवा एपश्युक्राइब करके क्या तो धिका बच्चों अब मठिटके लीए धाय एक्साय गजिए पिसी मोलतर हो टी जूह इंअ के बच्चों अब सेपरेंटली हो को मतलब एंग करना है क्योंकि मेन फिल्ड बनानी है मेन में माइगनेटक पर हम क्या करते हैं इसमें जो फिल्ड बाइंडिंग होती है उसमें अलग सोर्स्प्लाइब देते हैं मतलब मेरी फिल्ड बाइंडि आ इसको क्व excel किया मैंने एक अलग dc source था separate दीशी सोय था उससे मैंने Carmen कर दिया मतलब ऐस से मैंने सऻल की माया बत्चो क्यों कि आरमेंच से किसी का है तो यह देखिया नहीं नहीं दिखाया इसका ठीक है और अब देखिए क्योंकि जन्रेटर के केस में आप यहां पर क्या लगा रहे थे लोड लगा रहे थे तो आप यहां पर क्या लगाएंगे बच्चों अगर यह नभी आपका मोटर है तो किया सब्सक्राइब कंडियं पडिया नियुक्त किता आपने सप्लाइब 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 की लगा दिए एक सब्सक्राइब को मैं ने आई से दिलिए अब यहाइं तौ इसको मैं मैंने क्या दिया आइए अप से और मैंने क्या किया इसका रिजिस्टेंस किसे दिखाया आ रहाए तो बच्छों अब देखिए पूरे सरकेट में देखिए क्या हुआ मैंने क्या किसी भी प्रकार आजमेचा से कनेक्ट किया नहीं किया मतलब इसको मैंने एक अलग DC सोर्स से सब्सक्राइट किया ना अलग DC सोर्स अपलाई दी इसी लिए बच्चों मैंने इसका नाम क्या दे दिया सेपरेटली एकसाइटड DC मोटर मतलब सेपरेटली एकसाइटड DC मोटर करने के लिए किसी अलग DC सोर्स की सहाइता ली जाती है तो एसी मोटर को सेपरेटली एक्साइटेड डीसी मोटर का यह सब कर डाइगराम है अब बच्छों हमें जब भी वह भी टाइप देखेंगे तो चीजें बच्छों पढ़ेंगे एक तो आर्मिचर करन्ट इक्विशन एक बच्छों पढ़ेंगे आर्मिचर बोल्टेज क्यों यानि कि आर्मि में आर्मिचर करन्ट कि आ यह औकि कर रांषेट प्र कि आई चाहिए और अब देखें अलग है इस इतब आगे तो आचाहिया तो अब देखें लिए चाहित हैं आई आई है यहा है कहां चाहिए जय कौन देखत बोल्टि गाहां शनकत है और सब्सक्राइब अगला टाइप मतलब अगली चीज़ हमें क्या देखना है आपको डीसी जनेरेटर के केस में क्या बताया था बैक यहमे पंपय सन निकालने के लिए के वेल बच्चों अबहिसाअ उस लूप में लगाना जिस लूप में आपका आर्मेचर और लोड कनेक्टेड हो अब डी सी मोटर वाली बात है यहां पर लोड कनेक्टेड होगा नहीं सप्लाई कनेक्टेड है तो बच्छों यहां पर के वी एल उस लूप में लगाना जिसमें आपका सप्लाई वोल्टेज और आपका आर्मेचर क सबसे पहले supply voltage क्या है बच्छों अब भी बच्छों वी किसमें गया है यह आई करन चलिए यह किसमें गया आपका आर्मीचर में बच्छों आर्मीचर का रिजिस्टेंस था एक आरे आरे की बज़े से आये मतलब आरे में गई तो क्या हुआ एक बोल्टिज ड्रॉप हुआ ज कि बच्छों तो मतलब भी बराबर क्या हो गया आई आरे यह कुछ बोल्टिज ड्रॉप हो गया आपका आर्मीचर में प्लस यहां से बैक क्या हो जाएगी बच्छा इवी बराबर भी माइनस आई यह तो मुझे अम्मीद बच्छों कि लिए रोगी बात होगी आपको बात अगले टाइप कौन से जाएंगे रख्ण अंगला टाइप जाएंगे हम सल फेयत्र भी तो अगूस के अगर में डेफी डिंस बोलने की कोसर्स करूँ तो कैसे बोलूँगा एसी डिसी जिस में फिल्ड वाइनिंग को किसी अलग डिसी शोर्ट से एक्साइटेड नहीं किया जाता बल्कि जो आर्मेचर में डैपलाप होता है उसी का कुछ पार क्या कर देते हैं फिल्ट वाइंदं में दे देते हैं और उससे तो एस प्रकार की मोटर को बच्चो क्या वो लेंगे अगल के सब्सक्राइब करना पड़ेगा तो बच्चों कितने प्रकार से दो प्रकार से कर सकते हैं एक संट में अब जब सीरीज और संट दोनों कर देते हैं तो इसको कमपांड बोला तो सबसे पहले टाइप बच्चों हमने क्या देखा था सब्सक्राइब करेंगे मतलब यह आपका डीसी मोटर का क्या है आर्मेचर है तो कि बच्चों इसमें क्या डेवलब होता है बैक यह में जाही ऊगया हम एड़ा अब यहार हए आर्मेचर है आर्मेचर कैसे करना सीरीज स्मेट ना यह चरक करती है तो इस इस इसमें आटक एज सेरे में करती है हुए है चगये बना लिए बच्चों कुछ अदूरा तो हैं आ क्या कर दो बोल्टेज सप्लाई और लगा दो सप्लाई लगा दो भी हमने सप्लाई सोस लगा दिया मोटर के बच्छों अब देखिए बच्छों डीसी सीरीज मोटर और बच्छों आपको एक चीज बता दूँ डैफीनेशन अगर इसमें कैसे बोलना चाहोगे के ऐता अब सिरीज मोटर कहा जाता है इस प्रकार की मोटर में बच्छों यह मोटे वाईर के कम टंस की बनाई जाती है कैसी बनाई जाती है थिक बायर मतलब मोटा वायर के लेस्ट टन से मतलब कम करने के लिए अब बच्छों अब हमें क्या देखना है कि आर्मेचर करेंट इक्वेशन को देखी बच्छों अब देखी बच्छों यह आपकी सप्ला बोल्टे सप्लाई लगी है इसके जो करेंट लोगी उसको मैंने आई से दिखा दिया ओके बच्छों यह आई हमारी फिल्ड वाइनिंग में गई सब्सक्राइब आई तो इसको मैंने किसी दिखा दिया आई से टो कि बच्छों अब यह आईसी किसमें गई आपकी आड में जिसको मनें किस्टाइब आ यहां रहे है और यहां पर लाइंड रसक्टेंट से वह आजए फोट्ट आपके बटे सोर्क्राइब यह नहीं किसमें आई फिल्ड मैंनि में आई बराबर क्या होगी आई हैं अब देखьिए यह आई है कहीं पर डवाइड होई और यह सीधी कृष्म में मतलब यहां पर आप पर करन्ट किसल क्या होगी बच्चों आई आइ बराबर आइस एल भाइए आ यह बराबर आई A.C. बराबर ये बत्यों कि अर्मिछा करेंटी इस के बाद बच्चों में क्या देखना है आर्मिछ्ष टो हार में 선 प्रस्वल करें आप में जर्श बैक एम्फ इक्विशन लगाई यह के बिए ल करन टार्ट की डायक्शन फिक है लगाई के विल तो यह क्या है वोल्टेज सोर्स मतलब भी ब्राबर क्या हो जाएगा सबसे पहले करेंट किसमें गई वाइडिंग में इसमें को वोल्टेज रॉप होगा बिलक क्या होगा आई आए अरे इतना पार्ट आपका बोल्टेज रॉप हो गया अब बाकी का पार्ट क्या होगा बैक एमहों में डैफ्लप हो जाएगा तो क्या होगा प्लस हो कि भचों अब यहां से अगर बैक एमेश निकालना आइच तो क्या करना पड़ेगा वांपो लिवी बराबर बी- आई-सी आराइसी माइनस आईये आरे अब देखवा बच्चों आईये सी बराबर क्या अपकी आईये है तो मैं बच्चों यहां पर लिख सकता हूं यहां कि बी- माइनस आईये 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 रख दिया माइनस आईये अब बच्चो दोनों जो किया आईये हो गया तो मैं आईये माइनस आईये को कॉमन ले सकता हूं ले लिए बच्चों कॉमन इसको कि इभी प्रावर क्या हो गया वी माइनस आई यह कॉमन ले लिया क्या हो गया आरसी प्लस हारी है वह समझ में आ गई होगी बैक यह मैंने कैसे निकाली उक्यों चलिए इसके बाद बच्चों में अगले टाइप कौन सा देखना है जैनेरेट वह मोटर का बच्चों को देखन है दी-सी सेंट् le股 मां न को सीरीज में करेक्ट कर दिया हम वसली की है अंधर कैसे क्या हुआ हरे हमारी बैक विदिन क्या तर आप बत्रों अब में संट में कर देता हूं तो कौनसी मोटर वन गैं हमारी डी-सी स्व था तो कि बच्चों तो डी सी संट मोटर बना रहा हूं मैं बच्चों तो फिल्ड वाइंदि को कैसे करनेट करना है आर्मिचर के संट में यह हमारा मोटर का आर्मिचर के बच्चों यह बैक यह मैं तो यह रवैक के और यह हमारा किसे एक सप्लाई से मतलब इसको अब क्योंकि यह दी सी संट मोटर है तो फिल्ड वाइंदि को कैसे करनेक्टर होगे संट में लगा दी शेंट में ना लगा दिया है जो मैं अब क्या सर्केट बन गया विलकुल बन गया थूधिव गट्चो इस को एक चीज़ और बता दूं जो आपकी सैंट फील्ड वाइंडिंग होती है अभाग हुआ है या संट फिल्ड मैंद में में हम क्या देख रहेते मोटे वायर के इस विक्वाइब गें बन रहे बीए बच्छों यहां पर यहां पर क्या होगा पतले वायर मतलब थिन वायर को पतले वायर के अधिक टान से यह बनेगी यह संट माइन अब उन्हें सर्केट बना लिया है अब इसमें पैरामीटर्स दिखाई यह तो भी इस अप्लाइग करेंट आई हो गई आई हो गई और यह जब संट फिल्ड वाइनिंग करेंट में संट फिल्ड वाइन वही तो आई है से चुब इस पॉइंट पर डिवाइड हुई हो हो कि इसे तक यह सग्फिल्ल वाइनिंग रेजिस्टेंस बचों आरय से दिखा दिया और यह से दिखाद है मुठन है क्या निकालना रावil निकालना है आरे जली दिस के अधारर के खैppen्राइट निकालना है अ करे निकालना भी आ चैकान क्या आपकी आई ही है अभी यह आई चली बच्चों हम तो यह आई बच्चों इस पॉइंट पर यह इए सब्सक्राइब कि और टो आई एक तो आई एक ताउय क्वाइबबर क्या होगे या इस अच्छल आइट लॉस्ट तो फट्टो अब देखिये यह हमारी आविच्छ तो आई ए ब्रॉबर क्या हो जागा है यहां से आई यह बराबर इस आया बच्छों कि क्या हुआ हमारा आई बराबर आई एसट प्लस आएदा तो यहां से हमने आई यह निकाला आई यह बराबर आई यह ऐसे हमारी हार मेश्ट करने दिक्टेशन है को कि अगर अब मुझे क्या निकालने बच्छों अब मुझे निकालने है बच्चों आर्मेचर्स बैक एमफ इक्वेशन कैसे निकालने बच्चों आर्मेचर्स इसमें लगाना के भी है उस लूप में जिसमें आर्मेचर्स और सप्लाई करने अब यह किसमें आपका आर्मेचर्स में आर्मेचर्स में क्या हुआ कुछ बोल्टेज ड्रॉप में डैवलप हो गया अब यहां से अगर मुझे बैक एमफ की एक्वेशन निकालनी है ना बच्चों कैसे निकालूंगा इवी बरावर वी माइनस अब क्या करिए बच्चों अब हमें क्या है कैसे निकाला मैंने अब तो आप खुदी निकाल ले रहे होगे अब क्या करिए बच्चों अब हमें क्या है एक ऐसी मोटर चाहिए थी जिसमें अब क्या है यह उसमें दो प्रिकार से कर सकते हैं उसी आदार पर हमने कि किन दो पार्ट में डवाइट किया था डी सी कंपाउंड मोटर को बच्चों यह डी सी कंपाउंड मोटर इसको अबने दो पार्ट में डवाइट किया बच्चा स्वाट संट कंपाउंड मोटर वाट सांट डी सी कंपाउंड मोटर और वच्चों इसके बाद लॉंग संट डी सी कंपाउंड मोटर थी के बच्चों अब देखी बच्चों डी सी कंपाउंड मोटर की अगर आप डेफीनेशन बोलना चाहें तो कैसे बोलेंगे ऐसी डी सी मोटर जिसमें सीडिट बाइंडिंग और संट मेंड़ा फ्रेओं दोनों का परियोग किया जाता है अर्शाट villain अंतलब क्या होता है जब दो चीजे़ों को मिलां तो कंपाउंड बनता होता एक तो सुल्स dc कंपाउंड मोटर हम उसके बेशिस पर विश्क्र दो होते हैं इस व्युक्त और संद डीसी कंपाउंड मोटर क्ल्पाउंड बच्चे पहले हम कौन सा देखेंगे और सब्सक्रण डीशी लिगने वाले हैं स्वाइब हो टेंट अई करेंगे तो कि बच्चों सोड़ रिशी कंपाउंड अब सौर्चंट का मतलब क्या है शुब इसमें क्यों की सांट बाइंदिंग दोनों क्या करेंगे तो हम सेंट वायडिंग होगी उसको हम सिर्फ और सिर्फ आर्मेचर के संट में कनेक्ट करेंगे मेरा कहने का मतलब इसमें शीरीज बाइंडिक भी है ना हम केबल आर मिटे के संट में करेंगे इसी बाइंडिक के लिए अपलब देखी बच्छों यह मेरा क्या है आर विशन वह थे बच्छों डैक्जिय एमेफ कि अब मैं क्या करता हूं और कंपाउंट जनेटर है तो एक सेंट वाइंडिंग कनेक्ट करते हैं अब देखों जो हमारी सेंट वाइंडिंग है यह सेंट वाइंडिंग जिसको मैं बोल रहा हूं सेंट वाइंडिंग का बंकिवाइंडिंग के पैरलल में नहीं हैं प्रेवाइंडिंग के पैरलल में भाइज़ में इसको बोलना चाहूं तो कैसे बोलूँगा ऐसी डीसी कंपांड मोटर जिसमें सेंट बाइडिंग को केवल आर्मेचर के संट में कनेक्ट किया आता है सीरीज बाइडिंग के नहीं अब देखिए हमने सर्किट ड्रोफ लिए तो सारे पैलामिटर दिखाईए तो सप्लाइग कराएं आई यह किसमें गई आपकी सीरीज बाइंडिंग में तो क्या होगी आई एस पॉइंट पर क्या होगी बच्चों तो यह एक पार्ट क्या होगया आई एक पार्ट होगया से पहले क्या करेंगे हम आपनेश सब्सक्राइग करेंगे ह। अधितर अधितर करह फार्ट क्या होगया है इस फीर ऐसी पॉइंट पर क्या हूँए डिवाई होगई ऐस न nuclear यह तो यह इस बाराबर क्या होगया है आईये नस साइब होगा निद्र ठाइब लियुक्टि अगर मैं यह की बार ऑंच आई-माइनस-ाइच-थ-ठाकि क्या लिख सकते हैं है ये बराबर आई एसी माइनस आई जो यह हमारी आर्मिटर करेंट इसके बाद हमें क्या देखना है इसके बाद हमें देखना है बैक यह मैं आप इस बैक यह मैं आप है आप है जैनल निकाली ओचों इस रूप में लाएंगे के विए जिसमें आप मीं चाहर सप्राइग नेक्टर रेंट की राइक्षिन यह रही है यह लगाई आप लाइप वोल्टेज विपारे ड्रप का होगा इस फिल वां इंडिंग में तो क्या हो जाएगा IASE-RSE फिर पुछ पार्ट ट्रॉप होगा किसमे आर्मिछर में किसके रूप में IA के रूप में IA RA के रूप में और फिर बाकी पार्ट कैसा हो जाएगा डेपलप हो जाएगा बैक EMM के रूप में तो प्लस EB तो यहां से बैक EMM बच्चों तो यह बिवराबर भी माइनस आई ऐसी आएसी माइनस आई यह आगे बच्चों तो आपको निकालनी आगए होगे अब तो मुझसे पहले निकाल ले रहे हो गया अब क्या करना है अगला टाइप देखना बच्चों लास्ट आई पर यह बच्चों हमारा अगला टाइप कॉन से भच्चों नौंग सेंट निसीघक कलेती है वह एक उतम इन ध्युर्लत कि अददाडीद में को ये संट में किनट डेना कि सीडी ओम लों संट में क्या कर देते हैं अर्म है तीमेट ट सित्विवांधर रूर्मट की साथ में एक यरीज बाहिनल र 20 कि आर्मिचर के साथ मैंने क्या किया एक सीरीज बाइंडिंग लगा दी कि क्या लिए देखो बच्चो क्या करना है मुझे सबसे पहले में यह था मेरा आर्मिचर कि ऐखो बच्चो क्यों यह रमेंग यह सीरीज बाइंडिंग है करनी है तो करिए चुर्ची है का यह मैंने क्या किया सीरीज बाइंडिंग करना करी ओके अब बच्चो मुझे संट वाइंडिंग भी कनेक्ट कर दो अब देखिए अब इस सर्केट में देखो बच्चो यह आपकी क्या है संट फिल्ड वाइंडिंग यह आपकी सीडिस फिल्ड वाइंडिंग तो यहाँ पर देखो आपकी संट फिल्ड वाइंडिंग बच्चों आयमेचर और सीरिष फिल्ड वाइंडिंग दोनों के संट में इनक्रिक और देखुई आता है एसी मोंतर को लॉंग संद डी सी कंपाउंड मोंतर कहते हैं तो चलिए बच्छों पैरा मीटर्स दिखा यह सप्लाइग करेंट आई यह फिर इस पॉइंट पर डिवाइड होई और गहां पर गई एक पार्ट आई-एसी एक पार आई-एसफ ओकि बच्छों इसका रेजिस्ट कर टेर्र ही करेंट इक विश्टल आकर लिए बाइच्छों आ सब्से पहले एक और आइ पत्सक्राइब यह भाल्य इस registry पीजुएंटऑ वैसे प्लस इसे क्या हो यह ब्रावर यह प्लस यह ई यह को शिर्वक्त पिकालिये मैं इस यह माइनस है तो एक यह बराबर आई माइनस आई सब्सक्राबर और अब बराबर किसके स्यीज्ट करेंट के कि आई यह सी आपके आध्या निटिनुछ के अथे करेंट इक्वेशन देखने के लिए इसमें लाओ ते क्यों पर含लाई और निक्षा लगाई एक इलाई तो लगाई कि आर्मिचर्स बैक एम एफ कि एक्वेशन चलिए तब से पहले सप्लाई गोल्टेज भी इसका कितना पार्ट डिवाइज मतलब आई-सी में कुछ पार्ट क्या हो गया वोल्टेज ड्रॉप हो गया तो क्या हो गया आई-सी आरे आई-स ड्रॉप हो गया और उसके बाद आगी पार्ट किसके रूप में डैबलप हो गया डॉप में नयुक्सान याँ सफे लिए बराबर क्या होगे बच्चों तो भी माइनस एसी आरह सी माइनस आइये आर मद्चों की आइये सीं को हम आइये भी सकते हैं यह बोर क्या होगे बच्छो साहां भी माइनस आइये आरे जेयर बद्चों आये को पैयंनस आईये आरन ए मनाश्य माहिफले एक आहे यह क्यों आपकी आर्मियेशर की बैक लुइंज भी निकला लिए बच्चों डीसी मोटा जो लाइश्ट पार्ट तालाइब उमने देख लिए जब अब क्या रिवीज़न करते हैं बच्छों कर लो कर तो जाली है कि अप्से पहले बच्छे वनने क्या दिख़ें लाज़ी इसका इसका किसके बेस पर चोंग ऑन दा बेसेश ऑफ फिल्ड एक्साइटेटेटेशन के बेस पर चुक्ट दो पार्ट में ग्लासिफिकेशन सैपरेटली एक्साइटेट एक अलग डी सी सोर्सेट इन को ए से क्नेक्स ना पड़ेगा सिसक्राबगेंगा की एपना और two सब्सक्राइब और इसके बाद इसके बाद इसे संट मोटर में क्या जा रही थी पतले वायर के अधिक और इसमें क्या आई यह बराबर आई माइनस आई आई अब अच्छों डीची कंपांड मोटर में ऐसी करेक्टरिस्टिक चाहिए थी जो सीडिश मोटर के बीच में हो मतलब हमने इसको शीज बाइंडिंग और संट वैंडिंग दोनों करेंट कर दी अब इसमें भी दो टाइप अबने क् मतलब हमारी संट वैंडिंग थी और आदे अग्या वराबर आई एसी माइनस आई अगला टाइप की अबच्छा हमने लॉंग संट क्या दिखा कि हमारी की मतलब हमारे जो इसक वाइंडिंग वो क्या थी आपके आर मिचार और सीलिज बाइंडिंग दोनों की सब्सक्छां यह बढ़ाबर आइस बढ़ाबर आपको एक चीज के लिए लोगई होगी आपको मोटर का एक टाइप समझ में आ गया होगा अब इसके बाद बच्चों इसका मैगनेटिक फ्लक्स के बेस पर भी क्लासिफिकेशन होता है पर वो हम देखेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक करो शेयर करो चैनल को सब्सक्राइब करी लेना है हमारी अगली वीडियो और भी जाज अच्छी आने वाली है उनके लिए वेट करो तब तक हमारी इन वीडियो को बार-बार रिवीजन करो अब आप से मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जयहिंद जयवार्ण